नमस्कार दोस्तों, UGC की ओर से बड़ी अपडेट आ रही है क्योंकि UGC ने है इस बार से ही है आपके लिए internship लागू कर दी है। अब internship किन के लिए लागू की गई है तो जितने भी स्टूडेंट है BA BSc BCom के, उन सभी के लिए internship है वो लागू कर दी है UGC ने। UGC ने लागू कर दिया, इसका मतलब है सभी यूनिवर्सिटी के लिए लागू होने वाला है। अब internship क्या है, BA BSc BCom के अंदर है, किस प्रकार लागू होने वाली है, इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो जितने भी स्टूडेंट हैं इस वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो आप देख सकते हैं कि UGC की गाइडलाइन है, न्यूज़पेपर में आई है। तो आप देख सकते हैं कि इसी सत्र से लागू हो सकती है internship, नौकरी के और काबिल बनेंगे स्टूडेंट्स, ग्रेजुएशन में internship अनिवार्य होगी। तो देख सकते हैं कि जिस प्रकार बीएड के अंदर है internship होती है, कहने का मतलब बीएड फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर में स्टूडेंटों को है स्कूल मिलती है, तो उसी प्रकार BA BSc BCom वाले स्टूडेंट है उन्हें भी अब है स्कूल है मिलने वाली है, क्योंकि आपकी कॉलेज के साथ ही अब आपको स्कूलों में जाना है, जो गवर्नमेंट स्कूल है उनमें जाना है और बच्चों को पढ़ाना पड़ेगा। उसमें आपका समय है वो निर्धारित किया जाएगा। जिस प्रकार बीएड के अंदर है समय निर्धारित किया जाता है कि बीएड फर्स्ट ईयर के अंदर आप 28 दिन आपको स्कूल में पढ़ाना होता है और बीएड सेकंड ईयर के अंदर आपको छियानवे दिन है स्कूल के अंदर है पढ़ाना होता है। इसी प्रकार जो BA BSc BCom के स्टूडेंट हैं उन्हें भी अब स्कूल जाकर पढ़ाना होगा। पढ़ाना है मतलब उसमें भी समय आपका निर्धारित किया जाएगा कि आपको कितने दिन, एक महीने या दो महीने, कितने दिन आपको पढ़ाना होगा, वो समय भी निर्धारित किया जाएगा। तो अब ये बात करने वाले हैं कि किस क्लास में आपकी internship है स्टार्ट होने वाली है, क्योंकि BA BSc BCom में फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर और फाइनल ईयर है, उनमें किस किस क्लास में आपकी internship है वो स्टार्ट होने वाली है। तो पहले तो आप पूरी न्यूज़पेपर है वो देख सकते हैं। इसमें बताया कि सरकारी और प्राइवेट संस्थाओं सहित कई सेक्टर में हो सकेगी आपकी जो internship है वो लागू होगी। जैसे स्टूडेंट अपनी internship को मेंटर और सब्जेक्ट एक्सपर्ट के गाइडेंस में या स्वतंत्र रूप से कर सकेंगे। सरकारी और प्राइवेट संस्थाओं में मतलब आप अपनी internship है वो पूरी कर सकेंगे। कि देख सकते हैं विश्वविद्यालय अनुदान आयोग UGC ने ग्रेजुएट्स को नौकरी के और काबिल बनाने के लिए internship अनिवार्य करने का फैसला किया है। Internship फिजिकल, डिजिटल और हाइब्रिड मोड पर होगी। इसे चालू शैक्षणिक सत्र से ही लागू किया जा सकता है। ये internship चौथे सेमेस्टर दो साल के बाद न्यूनतम है साठ से 120 घंटे की होगी। Internship में स्टूडेंट के कार्य अनुभव और रिसर्च वर्कर दोनों को शामिल किया जाएगा।
तो आप देख सकते हैं कि आपकी जो internship होने वाली है ये इसी सत्र से लागू होगी। UGC की गाइडलाइन के अनुसार इसी सत्र से लागू होगी, लेकिन जो यूनिवर्सिटी हैं, राजस्थान की जितनी भी यूनिवर्सिटी हैं, तो वो इन्हें कब लागू करती है, तो आप मान के चल सकते हैं कि UGC की गाइडलाइन है तो सबसे पहले राजस्थान यूनिवर्सिटी इसे लागू करेगी और उसके बाद शेखावाटी यूनिवर्सिटी भी इसे लागू करेगी। जैसे राजस्थान यूनिवर्सिटी इसे लागू कर देती है तो उसके बाद शेखावाटी यूनिवर्सिटी लागू कर देगी। तो राजस्थान यूनिवर्सिटी ने भी लागू नहीं किया है, कहने का मतलब इस सत्र से यदि राजस्थान यूनिवर्सिटी लागू करती है तो शेखावाटी यूनिवर्सिटी भी इसी सत्र से लागू कर देगी, और राजस्थान यूनिवर्सिटी अगले सत्र से इसे लागू करेगी तो शेखावाटी यूनिवर्सिटी भी अगले सत्र से ही इसे लागू करेगी। अब बात करते हैं कि BA, BSc, BCom में किन studenton को internship में जाना होगा और कितने दिन की internship होगी। तो मुझे लगता है कि फाइनल ईयर के स्टूडेंट है उन्हें internship है वो करना होगा, उन्हें टाइम दिया जाएगा स्कूलों के अंदर, आपको स्कूल अलॉट होंगी, उसमें जाना होगा और बच्चों को पढ़ाना होगा। तो मुझे लगता है कि फाइनल ईयर के स्टूडेंट है उन सभी को जाना होगा, स्कूल मिलेगी, उसमें बच्चों को पढ़ाना होगा और उसमें भी आपको टाइम दिया जाएगा कि आपको लगभग एक महीने या फिर दो महीने studenton को पढ़ाना होगा और आपकी internship के बाद आपको क्रेडिट्स है रेगुलर स्टूडेंट को मिलेगी। लेकिन ये प्राइवेट स्टूडेंट के लिए internship नहीं होगी, रेगुलर स्टूडेंट के लिए होने वाली है। या फिर ये हो सकता है कि यदि फर्स्ट ईयर के अंदर है आपके कम दिन की internship हो, सेकेंड ईयर में फिर उससे ज़्यादा हो और फाइनल ईयर के अंदर है उससे ज़्यादा आपकी internship हो, इस प्रकार भी लागू हो सकती है। तो जितने भी स्टूडेंट हैं जो रेगुलर स्टूडेंट है, जो कि कॉलेज कर रहे हैं, गवर्नमेंट हो या फिर प्राइवेट से रेगुलर हैं, तो उन studenton के लिए internship अनिवार्य है। उन studenton को स्कूलों में जाकर बच्चों को पढ़ाना होगा या फिर अलग-अलग प्राइवेट संस्थान हो सकती हैं, उनमें जाकर आपको पढ़ाना होगा studenton को। तो आप देख सकते हैं कि UGC की नई गाइडलाइन है तो इस साल से या फिर अगले साल से शेखावाटी यूनिवर्सिटी या राजस्थान यूनिवर्सिटी में लागू कर दी जाएगी। जिस प्रकार UGC की एबीसी आईडी का, अ, सभी यूनिवर्सिटी ने लागू कर दिया था, इसी प्रकार ये आपकी internship है ये भी बीएड की तरह है, BA, BSc, BCom में लागू कर दी जाएगी। MA, MSc, M.COM में भी ये लागू हो सकती है, पूरी पूरी संभावना है, क्योंकि, अ, UGC की गाइडलाइन के तहत ऐसा हो सकता है। तो जितने भी स्टूडेंट हैं वो अब तैयार हो जाएं अपनी internship के लिए, क्योंकि आपको भी बच्चों को पढ़ाने के लिए मौका मिलेगा। और जो न्यूज़पेपर में पूरी अपडेट आई है वो आप देख लीजिए, पूरी न्यूज़पेपर में मैंने खबर आपको दिखा दी है। तो जितने भी स्टूडेंट हैं इस वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और जितने भी हमारे प्लेटफॉर्म्स हैं उनके साथ जुड़ जाइए, क्योंकि जितनी भी अपडेट होती हैं शेखावाटी यूनिवर्सिटी से संबंधित या UGC की गाइडलाइन से संबंधित आपको इसी चैनल पर मिलती है। तो अपने दोस्तों तक वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you, धन्यवाद।